नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
अब जो एक्ट हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं वो है माता पिता और वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण तथा कल्याण अधिनियम 2007। अंग्रेजी में maintenance and welfare of parents and senior citizens act 2007 है ये, ठीक है। इसमें महत्वपूर्ण प्रावधान क्या क्या हैं और क्या क्या आपको इसमें जानना जरूरी है जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है GK पेपर में, उसकी यहाँ पर बात करेंगे। चैप्टर यहाँ पर कुल मिलाकर है आप सात सात चैप्टर के अंतर्गत इसमें धाराएं दी गई हैं बत्तीस बत्तीस धाराओं का अध्ययन करना है। जो जो जरूरी है, जो जो बारीक जानकारी जरूरी है, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। ये एक्ट जो है पारित किया गया था उनतीस दिसंबर 2007 में, ये डेट ध्यान रखिएगा। सबसे पहला अध्याय जो है उसको प्रारंभिक कहा गया है। प्रारंभिक में संक्षिप्त नाम, विस्तार, लागू होना, प्रारंभ है, परिभाषाओं के बारे में दिया हुआ है। परिभाषा में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है हम अभी स्टडी करेंगे। अधिनियम का अध्यारोही प्रभाव का होना इसमें बताया गया, यानी कि इसका ओवर राइडिंग इफेक्ट रहेगा। Over riding effect in the sense यह है कि कोई भी उस समय उस समय प्रवृत्त विधि या जो बाद में लागू होगी किसी भी तरीके से इसके प्रावधानों को जो है कट नहीं करेगी, ठीक है। इसके प्रावधानों को जो है कम नहीं करेगी, इसके प्रावधानों में परिवर्तन नहीं करेगी कोई भी अन्य विधि। अभी ओवर राइडिंग इफेक्ट क्यों डाला गया है, इसके पीछे क्या मंशा रही होगी हमारे संसद की, कानून बनाने वालों की, क्या यहाँ पे मंशा रही होगी, इसको समझना जरूरी है। सीआरपीसी उन्नीस सौ तिहत्तर जो है इसमें अध्याय नौ है, चैप्टर नाइन, इसमें पत्नी, संतान, माता पिता के भरण पोषण के आदेश के संबंध में प्रावधान किए गए धारा 125 में। धारा 125 कहती है कि पत्नी, संतान, माता पिता के भरण पोषण के लिए आदेश दिए जा सकते हैं। तो ये प्रक्रिया जो है काफी लंबी होती थी, इसमें चूंकि वकील दोनों पार्टी के इन्वॉल्व होते थे, ठीक है, तो प्रक्रिया बहुत लंबी चली जाती थी, आठ से दस साल तक का समय कई बार लग जाता था ये तय होने में कि कितना भरण पोषण माता पिता को मिलेगा या पत्नी के संबंध में भी यही केस था। अब पत्नी या महिला के संबंध में तो आप जानते हैं कि डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट आया था 2005, उसका भी हमको अध्ययन करना है, वो भी आपके syllabus का भाग है, उसको भी हम लोग स्टडी करेंगे। लेकिन यहाँ पर ये समझिए कि जब ऑलरेडी सीआरपीसी में प्रावधान था माता पिता के भरण पोषण के लिए आदेश दिया जा सकता था मजिस्ट्रेट के द्वारा, तो इसमें क्यों लाया गया है इसको? बस इसीलिए लाया गया है कि बुढ़ापे में कई बार जो है अपने केस को अच्छी तरीके से रिप्रेजेंट नहीं कर पाते थे senior citizens, और वकीलों की फीस वगैरह भी कई बार वहन नहीं कर पाते थे। और कुल मिलाकर उद्देश्य था कि जो senior citizens हैं उनको पर्याप्त सुविधाएं, उनके वेलफेयर के लिए काम किया जाए। वेलफेयर में वो सारी चीज़ें शामिल हैं जो उनके वेलबींग के लिए ज़रूरी हैं, जैसे कि स्वास्थ्य देखभाल और सहारा और जहाँ जहाँ पर ज़रूरी है रिक्रिएशन की एक्टिविटीज़ के लिए भी उनको पहुँच सुनिश्चित करना, देखभाल सुनिश्चित करना, ये सब चीज़ें। सीआरपीसी की इस धारा के अंतर्गत कहीं ना कहीं ये सब चीज़ों का समावेश नहीं हो पाता था और प्रक्रिया बहुत लंबी चली जाती थी, इस वजह से अलग से ये कानून बनाया गया है। ओवर राइडिंग इफ़ेक्ट इसीलिए दिया गया है कि अगर ये वाला केस किसी ने डाला है माता पिता ने 125 वाला और उससे पहले वहाँ का फैसला आ जाता है, जो एक्ट हम लोग पढ़ने जा रहे हैं उसके अंतर्गत अगर ट्रिब्यूनल फैसला दे देती है तो वो वाला फैसला मान लिया जाएगा, ये वाला फैसला वो कैंसिल या फैसला या फिर जो भी पेंडिंग केस होगा उसको विड्रॉ कर सकेंगे सीनियर सिटीजन, उन पर कोई जो है जुर्माना नहीं लगेगा। अध्याय नंबर दो में है माता पिता और वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण। अब इसमें भरण पोषण कैसे होगा, क्या प्रक्रिया उसकी होगी, कैसे जाँच होगी, कौन जो है अधिकारी होगा, अपील वगैरह क्या की जा सकती है, कौन करेगा, किस माध्यम से करेगा, राज्य सरकार, केंद्र सरकार की क्या क्या जिम्मेदारियाँ हैं इसमें, कौन कौन से प्राधिकारी इन्वॉल्व होंगे, ये सब इसके बारे में है। ठीक, अध्याय तीन में वृद्धाश्रमों की स्थापना, इसमें बहुत कुछ नहीं आपको पढ़ना है, बस यही दिया हुआ है कि राज्य सरकार समय समय पर अपनी हैसियत के अनुसार जहां जहां जरूरी होगा वृद्धाश्रमों की स्थापना करेगी। तो वृद्धाश्रमों की स्थापना संबंधित जो अध्याय है वो अध्याय नंबर तीन है और धारा नंबर उन्नीस है, ये आपको ध्यान रखना है, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ सकता है। अध्याय नंबर चार में दिया हुआ है कि नागरिकों के लिए चिकित्सीय देखरेख के लिए उपलब्धता या उप, उपबंध किए जाने चाहिए। उपबंध कौन करेगा? उपबंध इसमें भी राज्य सरकार करती है, ये यहाँ पे ध्यान रखिएगा। राज्य सरकार उपबंध करेगी कि अस्पतालों में पर्याप्त बेड मिले उन्हें और इलाज में जो है प्राथमिकता दी जाए, निःशुल्क ज़्यादातर चीज़ों की व्यवस्था हो, ये सारी चीज़ें। इसके बाद वरिष्ठ नागरिकों के जीवन और संपत्ति की रक्षा के बारे में दिया हुआ है इक्कीस में, बाईस में और तेईस में। कतिपय परिस्थितियों में संपत्ति के अंतरण का शून्य होना बताया गया है कि अगर किसी वसीयत के माध्यम से या फिर किसी भी माध्यम से किसी वरिष्ठ नागरिक ने अपने किसी भी नातेदार को या फिर जिसको ज़रूरी माने अगर कोई संपत्ति उसका अंतरण कर देता है, यानी कि नाम कर देता है उसके, लेकिन उसके बदले उसे प्रॉपर केयर रिसीव की जानी थी और प्रॉपर केयर अगर वह व्यक्ति नहीं दे पाता है तो संपत्ति का अंतरण शून्य मान लिया जाता है, यानी वॉइड मान लिया जाता है। अब इसमें अपराध क्या है और विचारण के लिए प्रक्रिया क्या है? अपराध यहाँ पर खाली एक ही बताया गया है कि अगर सीनियर सिटीजन को किसी गलत उद्देश्य से परित्याग कर दिया जाता है, किसी स्थान पर ले जाकर के छोड़ दिया जाता है, तब वहाँ पर एक क्रिमिनल प्रोसीडिंग यहाँ पर की जा सकती है। बाकी सारी जो चीज़ें हैं वो प्रॉपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग में इसमें नहीं आती हैं। ठीक है, ये ट्रिब्यूनल जो भी काम करता है वो सिविल न्यायालय की शक्तियों को लिए हुए करता है। हालांकि फिर जो आदेश पारित किया जाता है मेंटेनेंस का, उसको लागू करने के लिए, उसको इन्फोर्स करने के लिए जो प्रक्रिया फॉलो की जाती है वो सीआरपीसी उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा 125 के तहत जो आदेश दिए जाते हैं उसके अंतर्गत फिर प्रक्रिया फॉलो की जाती है। अभी सब देखेंगे हम लोग। अपराध और विचारण के लिए प्रक्रिया दी हुई है छह में और फिर प्रकीर्ण दिया हुआ है सात में। प्रकीर्ण में अधिकारी जो भी इस ट्रिब्यूनल संबंधित या फिर जो काउंसलर्स होंगे या फिर जो मेंटेनेंस ऑफिसर होंगे, सभी को लोक सेवक माना जाएगा। सीआरपीसी उन्नीस सौ तिहत्तर के अंतर्गत सिविल न्यायालय की अधिकारिता का वर्जन यहाँ पे किया जाएगा। सद्भावपूर्वक की गई कार्रवाई के लिए संरक्षण मिलेगा लोक सेवकों को और राज्य सरकार के प्राधिकारियों को। कठिनाइयों को दूर करने की शक्ति इसमें राज्य सरकार की होगी, केंद्र सरकार की नहीं होगी। निर्देश देने की शक्ति केंद्रीय सरकार की होगी, केंद्र सरकार के पुनरावलोकन करने की शक्ति होगी एक्ट लागू होने से दो साल तक। इसमें मेजर नियम बनाने की शक्ति राज्य सरकार के पास होती है। तो ये सब बेसिक समरी आप समझ गए। अब जो जो प्रावधान हमको डिटेल में पढ़ने की जरूरत है उसको देख लेते हैं भाई। इसमें जो है सबसे पहला प्रारंभिक है, इसमें संक्षिप्त नाम, परिभाषाएं वगैरह, इसका विस्तार संपूर्ण भारत में है। जब एक्ट आया था तो केवल जम्मू कश्मीर को छोड़कर लिखा था, अब उसको हटा दिया गया है 2019 के स्पष्टीकरण से।
इसमें परिभाषाएँ देख लीजिए। बालक में बेटा, बेटी, पौत्र, पौत्री सम्मिलित हैं किन, किंतु इसमें कोई अवयस्क शामिल नहीं है। ध्यान रखिएगा, इसमें बेटा, बेटी, पौत्र, पौत्री के खिलाफ माता पिता जो है मेंटेनेंस का केस डाल सकते हैं और अवयस्क इसमें बस नहीं शामिल होना चाहिए। अवयस्क यानी कि जिसकी आयु 18 वर्ष से कम है, जो कि माइनर है। माइनर किसके अंतर्गत, ये भी यहाँ पे लिखा हुआ है कि भारतीय वयस्कता अधिनियम 1875 के उपबंधों के तहत अगर वयस्कता की आयु किसी ने नहीं प्राप्त की है तो उसके खिलाफ मेंटेनेंस का केस नहीं डाला जा सकता है। मेंटेनेंस का एप्लीकेशन नहीं स्वीकार किया जाएगा ट्रिब्यूनल के द्वारा ऐसा व्यक्ति के खिलाफ। माता पिता की परिभाषा भी यहाँ पर दी हुई है कि पिता या माता अभिप्रेत है, कोई दोनों या फिर कोई एक, ठीक है। यथास्थिति जैव दत्तक या सौतेले माता पिता या सौतेली माता, चाहे माता या पिता कोई वरिष्ठ नागरिक हो या फिर नहीं। ध्यान रखिएगा, इसमें जरूरी नहीं कि माता और पिता जो है वरिष्ठ नागरिक ही हों। साठ से ऊपर कोई ऐसी बाध्यता नहीं है कि अगर पचपन का व्यक्ति है तो अपने पुत्र से, पुत्री से, दत्तक पुत्र से, दत्तक पुत्री से, सौतेले पुत्र या पुत्री से मेंटेनेंस नहीं मांग सकता। ऐसी कोई अनिवार्यता यहाँ पे नहीं लिखी है। इसमें जो संपत्ति की संरक्षा का अधिकार दिया गया senior citizens को, सिटीजन्स को या किसी भी माता पिता को, इसमें संपत्ति का आशय वो है कि जो वो स्थावर हो या जंगम हो, यानी कि चल हो या फिर अचल हो, मूवेबल हो या फिर इमूवेबल एसेट्स हो, उसमें अगर किसी माता या पिता के अधिकार हैं तो उसकी रक्षा करेगी सरकार। नातेदार और निसंतान वरिष्ठ नागरिकों का कोई विधिक वारिस अभिप्रेत उससे है कि जो अवयस्क नहीं है, ठीक है। कोई भी वारिस हो सकता है किसी माता पिता का, वो चाहे तो जैसे दामाद हो सकता है और दामाद हो सकता है या दामाद का भाई हो सकता है, कोई भी अन्य नातेदार हो सकता है किसी का। हालाँकि उसमें शर्त है कि उसकी संपत्ति उसके कब्जे में हो या फिर उस संपत्ति को विरासत में प्राप्त करेगा या वसीयत से प्राप्त करेगा। तो मतलब जो माता पिता है मेंटेनेंस किसके किसके खिलाफ डाल सकते हैं कि इसे आपको समझना जरूरी है। बायोलॉजिकल सन या बायोलॉजिकल डॉटर के खिलाफ कोई भी उन्होंने अडॉप्टेड सन या अडॉप्टेड डॉटर जो है उनका मेंटेनेंस नहीं कर पा रहा है उसके खिलाफ, कोई भी नातेदार उन्होंने रख रखा है जिसकी जो उनकी संपत्ति को लिए हुए है इस समय कब्जे में या फिर विरासत में उसको प्राप्त करने वाला है, उसके खिलाफ भी मेंटेनेंस का केस डाला जा सकता है। इसमें वरिष्ठ नागरिक को डिफाइन किया गया है कि भारत का नागरिक हो जिसने साठ वर्ष या उससे ऊपर की आयु प्राप्त कर ली हो और राज्य सरकार के संविधान में अनुच्छेद दो सौ उनतालीस के अधीन नियुक्त उसका कोई प्रशासक अभिप्रेत है, ठीक। अधिकरण से धारा सात के अधीन जो भरण पोषण अधिकरण जो है क्रिएट की जाएगा, वही बार बार इसमें अधिकरण यानी कि ट्रिब्यूनल कहा जाएगा। ये बहुत जरूरी है, बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है कि जो मेंटेनेंस ट्रिब्यूनल है वो किस धारा के अंतर्गत जो है सृजित किया जाएगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका धारा दो के ईया में, धारा दो के ईया में जो है मेंटेनेंस ट्रिब्यूनल के सृजन की बात की गई है। सेक्शन टू के जे में दिया हुआ है इंग्लिश वाले सेक्शन में tribunal. Tribunal means the maintenance tribunal constituted under section seven, ये है ट्रिब्यूनल। तो ट्रिब्यूनल डिफाइन किया गया है section number two clause number J में।
अब माइनर शब्द यहाँ पर आया तो माइनर देख लेते हैं कि कहाँ दिया हुआ है। मेजोरिटी एक्ट अठारह में माइनर को डिफाइन किया गया है। तो वयस्कता कोई व्यक्ति भारत में कब प्राप्त करता है? जब वो इसकी धारा तीन के अंतर्गत, धारा तीन के अंतर्गत यहाँ पर प्राप्त कर लेता है मेजोरिटी की, जब तक वो, जब वो 18 साल के ऊपर हो जाता है, उससे पहले नहीं। Completing the age of 18 years not before, ये यहाँ पे दिया हुआ है सेक्शन तीन में, मेजोरिटी एक्ट अठारह सौ इसके बाद यहाँ पर अधिनियम का अध्यारोही प्रभाव का होना यहाँ पे लिखा हुआ है कि ओवरराइडिंग इफ़ेक्ट होगा सेक्शन तीन में। अब आ जाते हैं अध्याय दो पर, माता पिता और वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण कैसे होगा। धारा चार में दिया हुआ है माता पिता और वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण। कोई वरिष्ठ नागरिक जिसके अंतर्गत माता पिता हैं जो स्वयं के अर्जन से या उसके स्वामित्वाधीन संपत्ति में से स्वयं का भरण पोषण करने में असमर्थ हैं, अगर इसमें स्पष्टीकरण भी दिया हुआ है उपधारा एक में। उपधारा एक में स्पष्टीकरण किया गया है कि माता पिता या दादा दादी की दशा में उसके किसी एक या एक, एक से अधिक बालकों के विरुद्ध जो कि अवयस्क ना हो उसके खिलाफ MEINTENANCE का एप्लीकेशन डाला जा सकता है। अगर माता पिता निसंतान है, उनके कोई भी बायोलॉजिकल जो है संतान नहीं है, तो इसमें ये क्या कर सकते हैं, अपने किसी ना, नातेदार के विरुद्ध जो है डाल सकते हैं, MEINTENANCE क्लेम कर सकते हैं। हालाँकि उस नातेदार का कहीं ना कहीं उनकी संपत्ति से संबंध होना चाहिए, संपत्ति वरिष्ठ नागरिकों की उनके कब्जे में हो या वो उसे विरासत में प्राप्त करने वाले हों, तब माता पिता ऐसे नातेदार से MEINTENANCE क्लेम कर सकते हैं। ठीक है, धारा पांच के अधीन कोई आवेदन करने का अधिकार होगा। धारा पांच में एप्लीकेशन के बारे में बताया गया है, उसको अभी हम देखेंगे। दो तीन का मैंने हटा दिया है, दो तीन ज्यादा जरूरी नहीं है, बस इसमें यही कहा गया है। उपधारा दो में कहा गया है कि चिल्ड्रन और रिलेटिव का ऑब्लिगेशन है कि उसे कहीं ना कहीं सीनियर सिटीजन को मेंटेन करने की बाध्यता होगी। ऑब्लिगेशन शब्द का यहाँ पे प्रयोग किया गया है, वो उससे बच नहीं सकते। ऑब्लिगेशन होगा चिल्ड्रन का उन्हें अपने पेरेंट्स को मेंटेन करने का और उनकी उस तरह की नीड्स को सपोर्ट करने का जो उनके माता-पिता या दोनों या कोई एक के नॉर्मल लाइफ को लीड करने के लिए जरूरी है, ऐसा MEINTENANCE उन्हें प्रोवाइड करने का ऑब्लिगेशन होगा, यानी कि बाध्यता होगी। ठीक है, अब ये इतना महीन नहीं पूछा जाएगा, इसमें बस ध्यान रखिए कि ऑब्लिगेशन की बात कहां पर की गई है, धारा दो में, धारा चार, उपधारा दो और उपधारा तीन में। ठीक है, सेक्शन फोर सब सेक्शन टू में और सब सेक्शन थ्री में ऑब्लिगेशन शब्द का प्रयोग किया गया है। ठीक है, उपधारा चार में इसमें कहा गया कि कोई व्यक्ति जो किसी वरिष्ठ नागरिक का नातेदार है और उसके पास पर्याप्त साधन है, ऐसे वरिष्ठ नागरिक का भरण पोषण करेगा, परंतु जब तक कि ऐसे वरिष्ठ नागरिक की संपत्ति उसके कब्जे में है, वह ऐसे वरिष्ठ नागरिक की संपत्ति को या तो वसीयत में प्राप्त करेगा। ठीक है, हाँ, इसमें एक चीज और कही गई कि अगर कोई नाते, एक से अधिक नाते, नातेदार अगर वरिष्ठ नागरिक की संपत्ति को वसीयत में प्राप्त करने वाले हैं तो सभी नातेदार अपने अपने भाग के रूप में MEINTENANCE देंगे। ठीक है, मतलब अगर चार ऐसे नातेदार हैं जो कि विरासत में प्राप्त करेंगे संपत्ति को, तो MEINTENANCE चारों में डिवाइड हो जाएगा, ये यहाँ पे बात कही गई है। अब यहाँ पर चार बटे दस क्यों मैंने लिखा, यहाँ पर भी एक जो है इंपॉर्टेंट बात है, उसको भी हम आगे देखेंगे। ठीक है, तो भरण पोषण के लिए आवेदन जो है इसका, इसके बारे में दिया हुआ है पांच में, ये बहुत जरूरी धारा है, धारा पांच, इसके प्रावधान भी बहुत जरूरी हैं। भरण पोषण के लिए आवेदन किया जाएगा सेक्शन फाइव में, धारा पांच में।
अब धारा पाँच के तहत आवेदन कौन करेगा? यथास्थिति किसी वरिष्ठ नागरिक या कोई भी माता पिता वरिष्ठ नागरिक अगर नहीं भी हैं तो भी कर सकेंगे, और यदि वह अशक्त हैं तो उसके द्वारा प्राधिकृत कोई अन्य व्यक्ति कर सकेगा या किसी संगठन द्वारा किया जा सकेगा। हालाँकि इस संगठन कौन है, यहाँ पर स्पष्टीकरण दिया, कोई संगठन सोसाइटी रजिस्ट्रेशन अधिनियम 1860 के अंतर्गत या तो रजिस्टर्ड हो या फिर तत्समय किसी अन्य विधि के अंतर्गत कोई रजिस्ट्रीकृत संगठन हो या फिर कोई स्वैच्छिक संगम हो, कोई एनजीओ हो। सेक्शन फाइव ये आपका सब सेक्शन टू, इसमें कहा गया है कि ट्रिब्यूनल, जो Maintenance ट्रिब्यूनल है, इस धारा के अधीन भरण पोषण के लिए मासिक भत्ते की बाबत कार्रवाई में लंबित रहने के दौरान इंटरिम Maintenance भी बाँध सकेगा, ठीक है। तो आपसे पूछ सकेंगे कि इंटरिम Maintenance जो है किस उपधारा में दिया गया है या फिर किस धारा में दिया गया है, प्रॉपर बताइए। तो धारा पाँच उपधारा दो में दिया गया है इंटरिम Maintenance के बारे में। सेक्शन फाइव सब सेक्शन थ्री में दिया हुआ है कि भरण पोषण के लिए आवेदन की प्राप्ति पर बालक या नातेदार को आवेदन की सूचना देने के पश्चात जाँच करने का अधिकार होगा प्राधिकरण को, ठीक। भरण पोषण के लिए कार्रवाई के खर्चे के लिए मासिक भत्ते हेतु उपधारा दो के अधीन फाइल किए गए किसी आवेदन का यथासंभव आवेदन की सूचना की तामील से नब्बे दिनों के भीतर निपटान किया जाएगा। यानी कि सेक्शन फाइव सब सेक्शन फोर में साफ साफ दिया हुआ है कि अगर यहाँ पे इंटरिम Maintenance का एप्लीकेशन दिया जाता है तो जब तक नोटिस जो है प्रत्यर्थी को यानी रिस्पोंडेंट को, जो कि उसके चिल्ड्रन हो सकते हैं, उसके जो है नातेदार हो सकते हैं, तो उसको सूचना की तामील जब हो जाए उस तारीख से नब्बे दिनों के भीतर निपटान किया जाएगा, ठीक है। यह अधिनियम आया था 2007 में, उसके बाद से 2019 से लगातार, 2019 के दिसंबर नवंबर से लगातार सरकार लोकसभा में राज्यसभा में सब डिस्कशंस कर रही है कि इसमें कुछ किए जाएँगे अमेंडमेंट्स। अमेंडमेंट्स इस बारे में है कि जो ये तिथि है इन पर ज़्यादा ध्यान दिया जाए कि जल्द से जल्द जो है फैसले की सुनवाई हो, Maintenance दिया जाना या फिर नहीं, इसे टाला नहीं जा सकेगा। जैसे यहाँ पर सूचना की तामील की तारीख से नब्बे दिन के भीतर लिखा है, जो बिल आने वाला है वो ये प्रपोज कर रहा है कि इसको आवेदन फाइल किए जाने से नब्बे दिन के भीतर शब्दों से रिप्लेस किया जाए। हालाँकि किया नहीं गया है, लेकिन मैं आपको ये जानकारी के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। और जो इस समय जो डिस्कशन चल रहे हैं उसको भी हम आगे डिस्कस करेंगे। फिर इसमें एक क्लॉज और कहा गया था कि इंटरिम Maintenance में अगर कोई जो है अवधि में कोई परिवर्तन होता है, देरी होती है इंटरिम Maintenance का ऑर्डर आने में, तो ट्रिब्यूनल क्या कर सकेगा, अधिकतम 30 दिन के लिए एक बार इस 90 दिन की अवधि को शिफ्ट कर सकेगा, यानी कि 90 प्लस 30 इसको मान लीजिए चार महीने के भीतर इंटरिम Maintenance का केस यहाँ पर डिस्पोज करना होगा ट्रिब्यूनल को। तो सबसेक्शन फाइव में यहाँ पे दिया हुआ है कि Maintenance के लिए कोई भी एप्लीकेशन या एक या एक से अधिक व्यक्तियों के विरुद्ध जो है फाइल किया जा सकेगा, परंतु ऐसे बालक या नातेदार भरण पोषण के लिए आवेदन में माता पिता या भरण पोषण करने के लिए अन्य दायी व्यक्तियों को भी पक्षकार बना सकेंगे। यानी कि अगर किसी माता पिता के चार बच्चे हैं और केस उन्होंने एक के खिलाफ किया है तो वो जो है अन्य तीन उनके भाई बहनों को भी पक्षकार यहाँ पे बना सकेंगे Maintenance का, कि भाई वो भी दें, ठीक है। ये उनका जो है मतलब राइट लिखा हुआ है। जहाँ भरण पोषण का आदेश एक या एक से अधिक विरुद्ध व्यक्तियों के लिए दिया गया है और उनमें से किसी एक व्यक्ति की भरण पोषण का संदाय जारी रखने के दौरान मृत्यु हो जाती है तो अन्य व्यक्तियों के दायित्व को प्रभावित नहीं करेगी। अगर जो है Maintenance का यहाँ पे ऑर्डर पारित किया गया है तीन पुत्रों के खिलाफ, दो यदि नहीं भी रहते हैं आगे, तो भी एक पुत्र अपनी जिम्मेदारी से बच नहीं सकता कि वो Maintenance देना बंद कर दे।
धारा पाँच उपधारा सात में दिया हुआ है कि भरण पोषण और कार्रवाई के खर्चे के लिए कोई ऐसा भत्ता आदेश की तारीख से यदि ऐसा आदेश किया जाता है, यथास्थिति भरण पोषण की कार्रवाई के खर्चे के आवेदन की तारीख से संदेह होगा। मान लीजिए कि केस यहाँ पे फ़ाइल किया गया 2009 में और बहुत देरी होने के बाद भी अगर 2011 में अगर फैसला आता है तो जो Maintenance दे होगा 2011 से नहीं होगा, वो 2009 से दे होगा, ये यहाँ पे कहा गया है, ठीक है। हालाँकि ये ट्रिब्यूनल का अधिकार होगा कि इसको किस तरीके से देखता है। यदि आदेश की तारीख से वो चाहें तो मतलब 2011 में जब आदेश आता है उस उस तारीख से जो है शुरू कर सकते हैं भत्ता देना, या फिर पुराना भत्ता 2009 से आवेदन की तारीख से भी देना, यहाँ पे उनके, उनका अधिकार ट्रिब्यूनल का कि वो कर सकता है, दोनों में से कर सकता है। धारा पाँच उपधारा आठ में यहाँ पे दिया हुआ है कि अगर बालक या कोई नातेदार जिनको आदेश दिया गया है तो बिना पर्याप्त कारण बताए जो है आदेश की अवहेलना करते हैं, पालन करने में असफल रहते हैं, तो जुर्माने का उद्धरण करने के लिए जो उपबंधित रीति है उसमें जो वारंट उनके खिलाफ जारी किया जा सकेगा और प्रत्येक मास के संपूर्ण भत्ते या उसके किसी भाग के लिए जिस पर वारंट जारी किया गया है उसका निष्पादन जब तक नहीं किया जाता तो कारावास रहेगा, लेकिन यह अधिकतम एक महीने का हो सकेगा। अगर एक महीने से पहले ही भत्ता दे दिया जाता है, सीनियर सिटीजन तक पहुँच जाता है, माता पिता तक पहुँच जाता है, तो ये कारावास की अवधि घटा दी जाएगी। तो ये उपधारा बहुत जरूरी है। आपसे पूछेंगे कि किस सब सेक्शन या सेक्शन के तहत जो है वारंट यहाँ पे जारी किया जा सकता है लेवी के वसूले जाने के लिए, या फिर हम लोग कह सकते हैं warrant for levying the amount due. Amount due के बारे में दिया हुआ है आपका सब सेक्शन एट में, सेक्शन फाइव सब सेक्शन एट में दिया हुआ है। जुर्माना यहाँ पे माना जाएगा अगर ब्रीच ऑफ ऑर्डर किया जाता है, ट्रिब्यूनल के ऑर्डर को अगर ब्रीच किया जाता है और Maintenance नहीं दिया जाता है तो अमाउंट ड्यू के लिए वारंट जारी किया जा सकेगा सब सेक्शन आठ के तहत। और इसमें इम्प्रिजनमेंट का प्रावधान अधिकतम वन मंथ का दिया हुआ, ध्यान रखिएगा। हालाँकि एक बात इसमें और कही गई है परंतु में कि अधीन शोध किसी रकम की वसूली के लिए कोई वारंट तब तक नहीं जारी किया जाएगा जब तक उस तारीख से जिसको ये रकम शोध हो जाती है तीन मास की अवधि के भीतर उद्धरण के लिए अधिकरण को आवेदन नहीं किया गया। जब तक ट्रिब्यूनल को रिक्वेस्ट नहीं किया जाएगा, ट्रिब्यूनल को एप्लीकेशन नहीं दिया जाएगा कि अमाउंट ड्यू है Maintenance का, जिस तारीख से अमाउंट ड्यू है उस तारीख से अगर तीस दिनों के भीतर आवेदन नहीं किया गया, माफ कीजिएगा तीन मंथ की अवधि के भीतर अगर आवेदन नहीं किया गया तो उक्त व्यक्ति के खिलाफ वारंट नहीं जारी किया जा सकेगा। अब इसमें अधिकारिता और प्रक्रिया के बारे में बात की गई है कि धारा पांच यानी सेक्शन फाइव के अधीन बालकों, बालकों का संबंध यहाँ पर पुत्रों पुत्रियों से लिया जाए यहाँ पर, या पौत्र और पौत्रियों से लिया जाए, यानी ग्रैंड डॉटर, ग्रैंड चाइल्ड, इसमें जो है बालक वैसा ना समझे आप, इसको चिल्ड्रन ना समझे, मतलब ये समझे माता पिता के बच्चे जो किसी भी एज के हो सकते हैं, जो कि अवयस्क नहीं है। जो बालक टर्म बार बार आ रहा है इसमें पुत्र पुत्री या पौत्र और पौत्री यहाँ पर लें यहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से।
अधिकारिता प्रक्रिया के बारे में बताया गया है छह में। धारा पाँच के अधीन बालक नातेदारों के विरुद्ध किसी ज़िले में कार्रवाई शुरू की जा सकेगी, जहाँ वो निवास करता हो या फिर अंतिम बार वह वहाँ पर रहा हो। जहाँ बालक या नातेदार स्थायी निवास कर रहा है, अस्थायी निवास कर रहा है, वहाँ पर भी जो है ये ट्रिब्यूनल जो है केस वहाँ पर चला सकेगा उसके खिलाफ। अधिकारिता प्रक्रिया में कहा गया है कि धारा पाँच के अधीन एप्लीकेशन की प्राप्त होने पर ट्रिब्यूनल क्या करेगा? Maintenance ट्रिब्यूनल जो भी माता पिता के बच्चे होंगे या जिसके विरुद्ध नातेदार के विरुद्ध एप्लीकेशन डाला गया है, वो उसकी उपस्थिति सुनिश्चित करने के लिए आदेश, आदेशिका जारी कर सकेगा। अब उपस्थिति सुनिश्चित करने के लिए जो ट्रिब्यूनल है उसको पावर दी गई है सीआरपीसी उन्नीस सौ तिहत्तर के अधीन जो उपबंध किए गए हैं, प्रथम वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट की जो भी शक्तियाँ होंगी उसके तहत ये जो है ट्रिब्यूनल क्या करेगा, जिनके खिलाफ एप्लीकेशन डाला गया है उनको बुला सकेगा। जिनके भी खिलाफ एप्लीकेशन डाला गया है Maintenance के लिए, उनमें आदेश पारित करने के लिए उनको उपस्थित किया जाएगा, ठीक है, और जो भी साक्ष्य वगैरह देंगे parents देंगे, उनके सामने देंगे, और इसको एक समन मामले की तरह ट्रीट किया जाएगा। जो समन ऑफेंसेस हैं उनकी तरीके से ट्रीट किया जाएगा। दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा 204 उपधारा एक का या फिर ए में जो विहित रीति है उसके तहत जो है साक्ष्य अभिलिखित किए जाएँगे। हालाँकि इसमें एक और चीज़ दी गई है कि अगर बालक या नातेदार जानबूझ करके Maintenance देने से बच रहा है और ट्रिब्यूनल के सामने पेश नहीं हो रहा, तामील नहीं ले रहा है, ठीक है, नोटिस नहीं ले रहा है और जानबूझकर अधिकरण में उपस्थित नहीं हो रहा है, मामले को लेट कर रहा है, तो यहाँ पर एक्स पार्टी ऑर्डर भी पारित किए जा सकते हैं जब ट्रिब्यूनल को ऐसा लगे। तो एक्स पार्टी ऑर्डर के बारे में किस उपधारा में दिया है ध्यान रखिएगा, उपधारा चार में, धारा छह उपधारा चार में। Ex parte orders have been defined in section six and sub section four. अगर बालक के नातेदार भारत के बाहर कहीं रह रहे हैं तो अधिकरण द्वारा सम्मन किसके माध्यम से भेजा जाएगा? केंद्र सरकार की सहायता से भेजा जाएगा। केंद्र सरकार अधिसूचना से कुछ ऐसी रीति जारी करेगी, कुछ ऐसे जो है प्रोविजंस बनाएगी जिससे कि सम्मन जो है तामील किया जा सके, बाहर रह रहे लोगों को नोटिस भेजा जा सके। अधिकरण धारा पाँच के अधीन आवेदन की सुनवाई करने से पूर्व उसे सुलह अधिकारी को निर्दिष्ट कर सकती है। अब ध्यान रखिएगा, ये भी बहुत जरूरी धारा है, section five, section six actually and sub section six, sub section six और सेक्शन सिक्स, इसमें दिया हुआ है सुलह अधिकारी के बारे में, Maintenance के प्रोविजन के बारे में कि सुलह अधिकारी को जो है भेजा जा सकेगा मीडिएटर के पास, ठीक है। मीडिएटर को कौन नियुक्त करेगा आगे मैं बता दूँगा आपको। मीडिएटर के पास मामला भेजा जा सकता है जिसमें मीडिएशन हो सके, जिन बच्चों के अगेंस्ट जो है Maintenance के लिए केस डाला गया है उन माता पिता और उन बच्चों के साथ Maintenance यहाँ पे कराया जाएगा एक दो बार। जैसा Maintenance अधिकारी समझे, सुलह अधिकारी ये देखेगा कि एक मास के भीतर रिपोर्ट भेजेगा कि Maintenance हो पाया, मतलब ये मीडिएशन हो पाया या फिर नहीं। अगर सुलह हो जाती है तो सौहार्दपूर्ण सुलह की जानकारी ट्रिब्यूनल को दे दी जाएगी। अब ये सुलह अधिकारी कौन हो सकता है इसके बारे में लिखा है। सुलह अधिकारी कोई व्यक्ति हो सकता है जो कि धारा पाँच की उपधारा एक के स्पष्टीकरण में विनिर्दिष्ट संगठन के बारे में लिखा। विनिर्दिष्ट संगठन यानी कि सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के अंतर्गत कोई एनजीओ काम कर रहा हो, वो अगर लगे राज्य सरकार को या फिर ट्रिब्यूनल को कि वो हाँ मीडिएशन करा सकता है तो उसको ज़िम्मेदारी में दे सकते हैं, या फिर धारा 18 जो कि हम आगे पढ़ेंगे उसके अधीन राज्य सरकार द्वारा अभिहित जो भरण पोषण अधिकारी यानी कि Maintenance ऑफिसर जो नियुक्त किया जाता है, ठीक है, वो ये सुलह अधिकारी बनने का भी यहाँ पे काम कर सकता है। राज्य सरकार अगर अलग से भी कोई ये Maintenance, माफ कीजिएगा, मीडिएशन ऑफिसर नियुक्त करती है तो वो भी सुलह अधिकारी का काम कर सकेगा। भरण पोषण अधिकारी अधिकरण का गठन, ये बड़ा जरूरी धारा है जो मैंने आपको पहले बताया कि भरण पोषण अधिकरण का गठन जो है सात के तहत किया जाता है, ध्यान रखिएगा। इसकी अध्यक्षता कौन करता है? ऐसे अधिकारी द्वारा की जाती है जो किसी उपखंड अधिकारी की रैंक से नीचे का ना, उपखंड अधिकारी को कहा जाता है भाई एसडीओ, ठीक है, एसडीओ रैंक से नीचे ना हो। और उत्तर प्रदेश में एसडीओ को क्या कहते हैं आप जानते हैं सभी, एसडीएम कहते हैं। तो एसडीएम रैंक से नीचे का नहीं होना चाहिए आपका अधिकरण की अध्यक्षता करने वाला व्यक्ति। तो Maintenance ट्रिब्यूनल को कौन हेड करता है उत्तर प्रदेश में अगर पूछे तो इसका उत्तर हो जाएगा एसडीएम। इसमें यह भी लिखा है कि राज्य सरकार किसी क्षेत्र के लिए दो या दो से अधिक अधिकरण का भी गठन कर सकती है। अब जांच की दशा में संक्षिप्त प्रक्रिया, अधिकरण जांच कैसे करेगा ये कहाँ लिखा है, तो अधिकरण जांच उस हिसाब से करेगा जिस हिसाब से रीति राज्य सरकार बनाएगी, ठीक है। तो अधिकरण किस रीति का प्रयोग करके जांच करेगा जो राज्य सरकार बनाएगी। अब ट्रिब्यूनल को कुछ पावर दिए गए हैं क्योंकि ये प्रोसीडिंग्स जो हैं सिविल प्रोसीडिंग्स की तरीके होगी, तो साक्ष्य लेने और साक्षियों को हाजिर करने, दस्तावेजों और भौतिक पदार्थों को पता कराने, मंगवाने, देखने की जो शक्तियां हैं वो कैसी होंगी, जो सीआरपीसी उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा एक सौ पचानवे और अध्याय 26 के अधीन प्रयोजनों के लिए सिविल न्यायालय की सारी शक्तियां अधिकरण में आ जाएंगी। तो अधिकरण में किस न्यायालय की शक्तियां होंगी? सिविल न्यायालय की शक्तियां होंगी, ये ध्यान रखिएगा, ये पूछ सकता है कमीशन आपसे। अब ये सेक्शन एट सब सेक्शन थ्री में दिया हुआ है कि अधिकरण जांच कैसे करेगा, जांच में किसकी सहायता ले सकता है। Maintenance किसी किसी क्लेम का न्याय निर्णय करने के लिए या उस पर अपना ऑर्डर सुनाने के लिए सहायता ले सकता है अधिकरण। सहायता जनरली जो है पुलिस थाने की ली जाती है, पुलिस ऑफिसर की ही सहायता यहाँ पे जनरली ट्रिब्यूनल लेता है, या फिर डिप्टी कलेक्टर का भी कभी कभी सहयोग लिया जा सकता है। फिर उसके बाद भरण पोषण का आदेश, भरण पोषण का आदेश के बारे में दिया हुआ है नौ में। तो भरण पोषण का आदेश जो है किस सेक्शन में दिया हुआ है, तो इसका उत्तर आप लगाएंगे अपने एग्जाम में अगर आता है तो सेक्शन नाइन। और कितना हो सकता है अधिकतम भरण पोषण के बारे में किसमें किसमें दिया हुआ है, तो इसमें ध्यान रखिएगा section nine sub section two में दिया हुआ है कि भरण पोषण जो है दस हजार रुपए से अधिक नहीं हो सकता है कभी भी, ठीक है। जो अमेंडमेंट होने वाला है सरकार द्वारा, उसमें सरकार कह रही है कि इसकी लिमिट को बढ़ाया जा सकता है। हालांकि ये सब चीजें डिस्कशन में है कि कहीं ऐसा ना हो कि जिस प्रकार डीवी एक्ट में हुआ कि उस एक्ट का लगातार दुरुपयोग होने को देखने को मिल रहा है और परिवार टूट रहे हैं, तो उसी तरीके से इसका भी दुरुपयोग ना हो। इन सभी जो एंगल्स पर विचार कर रही है सरकार, फिर उसके बाद देखेंगे कि हम आगे चल करके साल दो साल में कि किस तरीके से ये चीज़ें टर्न अप होती हैं। फिलहाल जब तक अमेंडमेंट एक्ट नहीं आ जाता तब तक हम इसे दस हज़ार मानेंगे। दस हज़ार प्रति मास से अधिक Maintenance नहीं बांधा जा सकता है किसी भी हालत में। सेक्शन टेन में दिया हुआ है कि भत्ते में परिवर्तन किया जा सकता है अगर लगता है कि कोई गलती हो गई है, कोई फैक्ट गलत तरीके से प्रेजेंट किया गया है एप्लीकेशन में, ठीक है, या फिर परिस्थितियां बदल गई हैं, Maintenance देने के में एकदम सक्षम नहीं है किसी माता पिता का पुत्र, तो ये जो है इसमें भत्ते में परिवर्तन कर सकता है। और इसी में इसी में आपके सेक्शन टेन में सब सेक्शन टू में ये भी दिया हुआ है कि भत्ते को कम किया जा सकता है। और ये जो है section two sub section two में दिया हुआ है कि भत्ते को रद्द भी किया जा सकता है, ठीक है। ये थोड़ा सा मिसटाइप हो गया है, ये भत्ते में परिवर्तन और भत्ते को रद्द करना, ये एक ही धारा में शामिल है, धारा दस में ध्यान रखिएगा। नोट्स में आपको अपडेट करके दे दिया जाएगा ग्रुप में। इसके बाद भरण पोषण आदेश का प्रवर्तन यानी इन्फोर्समेंट कैसे होगा, इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है कि इन्फोर्समेंट ऐसे होगा कि जैसे ही ये आदेश पारित कर दिया जाएगा, बिना फीस के किसको मिल जाएगा, जिसने एप्लीकेशन डाला है उसको ऑर्डर की कॉपी मिल जाएगी और जहाँ जिसके खिलाफ ऑर्डर पारित किया गया है, जहाँ वो रहता है तो उसके जो है पुलिस स्टेशन में वो ऑर्डर भेज दिया जाएगा उसके इन्फोर्समेंट के लिए। ये सब इसमें दिया हुआ है। भरण पोषण के आदेश का प्रवर्तन सेक्शन 11 धारा 11 में। अब अब इसमें आपके मन में आ रहा होगा कि मान लीजिए कि आदेश आ गया लेकिन कोई नहीं देता तो क्या होगा, तो इसमें प्रावधान किया गया है धारा 11 उपधारा 2 में कि इस अधिनियम के अधीन किए गए भरण पोषण के आदेश का वही बल और वही प्रभाव होगा जो दंड प्रक्रिया संहिता 1973 के अध्याय 9 के अधीन जो आदेश पारित किया जाता है, या फिर हम लोग कह सकते हैं क्लियरली जो सीआरपीसी के सेक्शन 125 के तहत जो आदेश पारित किया जाता है उतना ही मैग्नीट्यूड, उतना ही बल ये रखेगा, ठीक है। यानी सेक्शन 125 के अधीन अगर Maintenance का कोई ऑर्डर पारित किया जाता है, उसका उल्लंघन कोई करता है और जो प्रक्रिया अपनाई जाती है उसमें वही इस ट्रिब्यूनल के आदेश में भी फॉलो की जाएगी, यहाँ पे साफ तौर पर लिखा हुआ है। अब इसमें कतिपय मामलों में भरण पोषण के संबंध में विकल्प ये दिया हुआ है धारा 12 में। धारा 12 में स्पष्ट तौर पर दिया हुआ है कि अगर किसी माता पिता ने 125 के तहत भी मुकदमा डाला हुआ है और ये वाला मुकदमा भी उनका चल रहा है तो वो हकदार होंगे कि किसी एक मुकदमे में जिसमें उन्हें ज़्यादा बेनिफिट दिख रहा हो या फिर जैसा वो चाहें मुकदमे को रख सकते हैं। अगर 125 में उनका मुकदमा लंबित है और यहाँ उन्होंने जो ये इस एक्ट के तहत मुकदमा डाला था उसका आदेश आ चुका है ट्रिब्यूनल के द्वारा Maintenance का, तो वो वहाँ वाला मुकदमा वापस ले सकते हैं। हालाँकि यहाँ पर एक चीज़ स्पष्ट तौर पर कही गई है कि दोनों तरह के मुकदमे में वो दो तरह के Maintenance नहीं ले सकते हैं, ठीक है। यानी ऐसा नहीं हो सकता कि 125 के अधीन भी वो Maintenance के क्लेम कर लें और इस एक्ट के तहत भी किसी एक के तहत माता पिता Maintenance क्लेम कर सकते हैं। भरण पोषण की रकम का जमा किया जाना, भरण पोषण की रकम कैसे जमा की जाएगी इसकी विधि दी हुई है धारा तेरह में, यानी सेक्शन थर्टीन में दिया हुआ है कि जब आदेश पारित करके सुना दिया जाता है तो तीस दिन के भीतर, तीस दिन के भीतर जिसको आदेश दिया गया है वो राशि जो है जिस विधि के अनुसार आदेश में लिखा हुआ है उसी विधि के अनुसार रकम जमा कराएगा। जनरली बैंक खाते में रकम जमाने, जमा कराने के लिए आजकल आदेश दिए जाते हैं। फिर उसके बाद चौदह में ब्याज के बारे में दिया गया है कि अगर बहुत लंबा मामला चलता है तो कई बार ब्याज भी लगाया जाता है रकम पर, जो कि पाँच प्रतिशत से कम नहीं लगाया जाएगा और अठारह प्रतिशत से ज़्यादा नहीं लगाया जाएगा। अगर अधिकरण को लगता है कि लगाना चाहिए तो ब्याज लगा सकेंगे रकम पर। देन इसके बाद अब आदेश हो गया, क्या अपील कर सकता है कोई? हाँ बिल्कुल कर सकता है। अगर मान लीजिए कि Maintenance ऑर्डर दे दिया गया तीन हज़ार रुपये मंथ का, लेकिन माता पिता या माता या पिता में से किसी एक को लगता है कि तीन हज़ार रुपये प्रति माह कम है तो वो इसके खिलाफ अपील कर सकते हैं, ठीक है। तो अपील अधिकरण का गठन के बारे में दिया हुआ है सेक्शन फिफ्टीन में। अपील अधिकरण का गठन कौन करेगा? आ, ये जो है राज्य सरकार करेगी प्रत्येक जिले में, ठीक है। इसके बाद अपील अधिकरण का अध्यक्ष ऐसा व्यक्ति होगा जो जिला मजिस्ट्रेट की रैंक से नीचे का ना हो, ठीक है। ध्यान रखिएगा कि अपीलेट ट्रिब्यूनल को हेड कौन करते हैं, जिला मजिस्ट्रेट से कम उनकी रैंक नहीं होनी चाहिए।
धारा 16 में दिया हुआ है अपीलों के बारे में। अपीलों के बारे में दिया हुआ है कि अधिकरण द्वारा जो कोई व्यक्ति व्यथित है, यानी कि ट्रिब्यूनल ने जो आदेश दिया है Maintenance ट्रिब्यूनल ने, अगर लगता है कि आदेश ठीक नहीं है तो वरिष्ठ नागरिक या कोई भी माता पिता, ठीक है, वो इस अपीलेट ट्रिब्यूनल में जा करके यहाँ पे फ़ाइल कर सकते हैं, ट्रिब्यूनल के आदेश के खिलाफ जो है एप्लीकेशन डाल सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर मैंने जो चार सितारे बनाए हैं इसका एक उद्देश्य है। इसका उद्देश्य ये है कि जो भी एक्ट पड़ा हुआ है गवर्नमेंट साइट में, उसमें चार सितारे ना बने हैं, ना ये लिखा हुआ है कि यह बालक या कोई नातेदार जिसके, जिसे मासिक भत्ता देने से आदेश दिया गया हो, वो जा सकता है कि नहीं जा सकता। ठीक है, ये बड़ा जो है डिस्प्यूटेड आजकल मतलब कह सकते हैं एकदम करंट में चल रहा है कि जो अपीलेट ट्रिब्यूनल है उसमें कौन जा सकता है, सिर्फ माता पिता जा सकते हैं अपना Maintenance बढ़वाने के लिए, या फिर जिसको आदेश दिया गया है पुत्र पुत्री, मतलब माता पिता के बच्चे या फिर कोई नातेदार जिसको Maintenance देने के लिए आदेश दिया है ट्रिब्यूनल ने, वो भी अपील कर सकता है कि नहीं। तो इसमें आपको बता दिया जाए कि इलाहाबाद हाईकोर्ट और दिल्ली हाईकोर्ट, ये दोनों हाईकोर्टों ने कहा है कि हाँ बिल्कुल अधिकार होना चाहिए कि माता पिता के अलावा जिन बच्चों को आदेश दिया गया है ट्रिब्यूनल के द्वारा Maintenance देने के लिए, वो भी जो है आदेश के खिलाफ जो है अपील कर सकते हैं। हालाँकि बॉम्बे हाई कोर्ट ने 2020 में निर्णय सुनाया था कि नहीं, सिर्फ माता पिता अपीलेट ट्रिब्यूनल में जा सकते हैं, तो ये थोड़ा सा सब्जेक्टिव इन नेचर है। हालाँकि लेटेस्ट अधिनिर्णय जो है इलाहाबाद हाई कोर्ट की तरफ से था और उन्होंने कहा था कि हाँ अपीलेट ट्रिब्यूनल में जो है बालक या कोई नातेदार जिसे मासिक भत्ता देने के लिए आदेश दिया गया वह भी जो है जा सकेंगे, अपील कर सकेंगे। तो जैसा आपके एग्जाम में आ जाए ऑप्शन में वैसे आप इसको करिएगा अटेम्प्ट। तो एक्ट में नहीं लिखा हुआ है, ध्यान रखिएगा। एक्ट के माध्यम से अगर पूछे कि क्या मतलब इस एक्ट में लिखा हुआ है या कोई अमेंडमेंट हुआ था कि बालक और नातेदार भी जा सकेंगे अपीलेट ट्रिब्यूनल में, तो इसका उत्तर है नहीं। लेकिन क्या आजकल जो है प्रेजेंट ट्रेंड जो चल रहा है हाईकोर्ट ने अलाउ किया है, तो हाँ। अपील पर बालक ना रिश्तेदार जिस, जिसको भरण पोषण के आदेश के निबंधों के अनुसार कोई रकम देने के लिए कहा गया है, वो ऐसा नहीं कर सकते कि अपीलेट ट्रिब्यूनल में कोई मामला गया तो जो है अपना Maintenance देना बंद कर दें, उन्हें Maintenance देना जारी रखना होगा, ये लिखा हुआ है एक्ट में। साथ ही इसमें अपील के बारे में सेक्शन 16 में लिखा हुआ है कि आदेश की तारीख से 60 दिन के भीतर अपीलेट ट्रिब्यूनल में अपील कर सकेंगे, उसके बाद नहीं कर सकेंगे। हालाँकि ये भी लिखा हुआ है कि अगर अपीलेट ट्रिब्यूनल को लगता है कि 60 दिन की अवधि के भीतर अपील ग्रहण करने से आ, मतलब कि अपील डालने से उन्हें रोका जा रहा था या फिर बहुत कोई बाधा उत्पन्न ऐसी हुई थी, तो 60 दिन के बाद भी अपील को स्वीकार किया जा सकेगा अपीलेट ट्रिब्यूनल के द्वारा। अपील अधिकरण अपील की प्राप्ति पर प्रत्यर्थी को तामील कराता है, यानी कि नोटिस भिजवाता है, फिर अपना जो है अपील को सुनता है, कार्यवाही अभिलेख मंगा सकता है, जिस ट्रिब्यूनल ने आदेश पारित किया उससे जो है अभिलेख वगैरह मंगा सकता है। फिर जो है अभिलेख की परीक्षा कर सकता है, अपील या तो मंजूर कर लेगा, ठीक है, कि मतलब भत्ता बढ़ाने की या तो अपील की गई हो या फिर भत्ता खारिज करने की अपील की गई हो, उसे मंजूर कर लेगा या फिर खारिज कर देगा। हाँ, एक बात इसमें जरूरी है कि जो ये अपीलेट ट्रिब्यूनल होगा उसका जो अधिनिर्णय होगा, न्याय निर्णय विनिश्चय होगा, जो भी आदेश होगा वो अंतिम होगा, ठीक है, और मान्य होगा। फिर इसके बाद अपीलेट ट्रिब्यूनल अपने आदेश अपील की प्राप्ति से एक मास के भीतर लिखित रूप में सुनाने का प्रयास करेगा। इसमें मतलब एक टाइम लिमिट भी प्रिस्क्राइब की गई है कि अपीलेट ट्रिब्यूनल प्रयास करे कि जब अपील प्राप्त हुई हो उससे एक महीने के भीतर ही आदेश सुना दिया जाए, ज़्यादा लेट ना हो। धारा सत्रह भी एक बहुत महत्वपूर्ण प्रोविजन है। इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि माता पिता जिसने जो है Maintenance क्लेम किया या फिर जो बच्चे जो है रिस्पोंडेंट या प्रत्यर्थी होते हैं, ये दोनों में से कोई भी किसी भी कार्रवाई के दौरान Maintenance ट्रिब्यूनल में कोई वकील लेकर नहीं जाएँगे, वकील जो है उनका प्रतिनिधित्व नहीं कर सकेंगे, ये साफ साफ लिखा गया है। फिर धारा अट्ठारह में भरण पोषण अधिकारी के बारे में दिया हुआ है कि जिला समाज कल्याण अधिकारी या जिला समाज कल्याण अधिकारी की पंक्ति से कम जो कोई रैंक में ना हो वो किसी भी रूप में किसी राज्य में ऑफिसर के नाम से जाना जाता हो, किसी भी अन्य ऑफिसर के नाम से जाना जाता हो, लेकिन रैंक में इन्हीं के समतुल्य हो, भरण पोषण अधिकारी बन सकेगा। ठीक है, इसमें एक क्लॉज ये भी दिया हुआ है, धारा अट्ठारह उपधारा दो में दिया हुआ है कि भरण पोषण अधिकारी यदि माता पिता ऐसी वांछा करें यानी चाहें तो अधिकरण या अपीलेट ट्रिब्यूनल में जो कार्रवाई के दौरान उनका रिप्रेजेंटेशन कर सकेगा, यानी कि वकील नहीं जा सकते हैं, लेकिन हाँ भरण पोषण अधिकारी जो है माता पिता के लिए अपीयर हो सकता है उनके रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर। अध्याय तीन में दिया हुआ है वृद्धाश्रमों की स्थापना, राज्य सरकार करेगी वृद्धाश्रमों की स्थापना। वरिष्ठ नागरिकों की चिकित्सीय देखरेख के संबंध में उपबंध किए गए हैं। अध्याय चार में वरिष्ठ नागरिकों के लिए चिकित्सकीय सहायता राज्य सरकार सुनिश्चित करेगी। वरिष्ठ नागरिकों के जीवन और संपत्ति की रक्षा में दिया हुआ है कि धारा 21 में राज्य सरकार और केंद्र सरकार वरिष्ठ नागरिकों के कल्याण के लिए प्रचार, जागरूकता आदि के लिए उपाय करेंगे। फिर अध्याय पाँच में जो धारा बाईस है इसमें लिखा हुआ है कि प्राधिकारी जिन्हें अधिनियम के उपबंधों को कार्यान्वित करने के लिए विनिर्दिष्ट किया जा सकेगा। तो किस अधिकारी का इसमें उल्लेख किया गया? राज्य सरकार डीएम को यानी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को ऐसी शक्तियाँ प्रदान करेगी या उस पर ऐसे कर्तव्य अधिरोपित कर सकेगी ये सुनिश्चित करने के लिए कि अधिनियम के उपबंधों को उचित रूप से लागू किया जाए। और मजिस्ट्रेट भी अपने अधीनस्थ ऐसे अधिकारी को इस प्रकार के जो है शक्तियाँ दे सकता है जिससे इस एक्ट में जो भी नियम बनाए गए हैं उनको लागू किया जा सके। फिर उसके बाद कतिपय परिस्थितियों में संपत्ति के अंतरण का शून्य होना ये दिया है धारा तेईस में। मैंने आपको बताया था कि अगर जो है प्रॉपर्टी ट्रांसफर करता है कोई वरिष्ठ नागरिक, ठीक है, और उस व्यक्ति से चाहता है कि वो उसका Maintenance करे, उसका भरण पोषण करे, लेकिन वो भरण पोषण करने से इनकार करता है या फिर नहीं कर पाता है, तो वो अंतरण जो है कपट और प्रपीड़न या अनावश्यक प्रभाव के अधीन माना जाएगा और सिविल न्यायालय में फिर जो है सीनियर सिटीजन इस धारा में दिए गए नियमों के हिसाब से फिर उसके खिलाफ केस भी कर सकेगा और अधिकरण द्वारा शून्य घोषित किया जाएगा ऐसा प्रॉपर्टी ट्रांसफर। तो समझ गए होंगे आप लोग। अब आ जाते आ जाते हैं हम लोग अध्याय छह में, अपराध और विचारण के लिए प्रक्रिया। इसमें एक ही अपराध का उल्लेख किया गया है कि वरिष्ठ नागरिक को जो है छोड़ देना, परित्याग करना, उसका पूर्णतया परित्याग करने के आशय से कहीं पर किसी स्थान पर छोड़ दिया गया हो, किसी बंद कमरे में, किसी अनजान जगह पर, तो ऐसा करने वाले व्यक्ति को कारावास की सजा होगी, तीन मास तक की हो सकती है और जुर्माने में पाँच हजार रुपए तक हो सकता है। हालाँकि अपराधों के संज्ञान के बारे में धारा पच्चीस में लिखा है, सेक्शन ट्वेंटी फाइव में, किसी आरपीसी में किसी बात के होते हुए ये अधिनियम के अधीन जो प्रत्येक अपराध होंगे ये संज्ञेय और जमानती होंगे, ठीक है, यानी कि अपराध इसमें जो है बेलेबल होंगे और कॉग्निजेबल होंगे। इस अधिनियम के अधीन किसी अपराध किसी मजिस्ट्रेट द्वारा संक्षिप्त विचारण किया जाएगा। किसी मजिस्ट्रेट यहाँ पे प्रयोग किया गया है शब्द, ध्यान रखिएगा। फिर आपका अध्याय सात है, इसमें प्रकीर्ण है। प्रकीर्ण में दिया हुआ है कि अधिकारी लोक लोक सेवक माने जाएँगे छब्बीस के अंतर्गत, ठीक है। जो भारतीय दंड संहिता है उसकी धारा इक्कीस के अंतर्गत उन्हें लोक सेवक माना जाएगा। सिविल न्यायालय की अधिकारिता का वर्जन इसमें किया गया कि सिविल न्यायालय कोई भी ऐसा आदेश नहीं पारित किया करेगा जो इसके कॉन्ट्रडिक्शन में हो, ठीक है।
और असद्भाव पूर्वक की गई कार्रवाई का संरक्षण इसमें यह किया गया, सद्भाव पूर्वक अगर कोई भी व्यक्ति कार्रवाई करता है केंद्र सरकार या राज्य सरकार के आदेशों का पालन करता है इस अधिनियम के नियमों को लागू करने के लिए तो इस संबंध में कोई वाद, अभियोजन, विधिक कार्रवाई नहीं की जा सकेगी। तो ऑब्वियस सी बात है, सरकार इसमें अपना बचाव हमेशा करती है कि अगर ओल्ड एज होम नहीं सरकार किसी ज़िले में खुलवा पाती है तो सरकार के खिलाफ कोई ऐसा नहीं कि केस कर देगा इस अधिनियम को लेकर के, वो केस नहीं स्वीकार किया जाएगा न्यायालय में, क्योंकि इसमें स्पष्ट तौर पर दिया गया है कि सद्भावपूर्वक किसी की कार्रवाई में संरक्षण किया जाएगा। अब इसमें सिर्फ़ कार्रवाई वर्ड लिखा है, लेकिन कहीं ना कहीं न्यायालय में जब भी केस अगर कोई करेगा भविष्य में, वैसे तो मतलब बहुत बेवकूफ़ होगा जो करेगा, लोप अगर भी कोई करता है तो उसको शामिल कर लिया जाएगा कि अगर ओल्ड एज होम अगर राज्य सरकार नहीं भी बना पाती है, उसके पास फंड नहीं है, तो कोई वरिष्ठ नागरिक केस नहीं कर सकता राज्य सरकार के ऊपर। कठिनाइयों को दूर करने की शक्ति किसके पास होगी? राज्य सरकार के पास होगी, ठीक है। निर्देश देने की शक्ति केंद्र सरकार के पास होगी, धारा तीस में लिखा हुआ है, और नियम बनाने की शक्ति राज्य सरकार की होगी, बत्तीस में लिखा हुआ है। नियम कौन कौन से राज्य सरकार बनाएगी ये मैंने स्किप कर दिया, वो ज़्यादा ज़रूरी नहीं है आपको समझना, ठीक है। तो इतना ज़रूरी है। केंद्रीय सरकार की पुनर्विलोकन की शक्ति दी हुई है इकतीस धारा में, ये ध्यान रख सकते हैं।